वेलकम to Marvel future fight Hindi India. तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हो चुका है 710 टोकन, जो कि नेट मार्बल की तरफ से कुछ पता नहीं क्या प्रॉब्लम था, तो उनने 10 टोकन अपनी तरफ से दिया है। ऐसा ही टोकन अगर पिछले के पिछले इवेंट में दे देते तो वहाँ से मुझे ग्वेनपुल का यूनिफॉर्म मिल जाता, उसके बाद में एन्चेंट्रेस का यूनिफॉर्म मिल जाता, अगर ये लोग ऐसा करते तो। लेकिन नहीं, हमको तो फुर्सत ही नहीं है फोकट का माल बेचने की, हमको तो ऐसे पैसा कमाना है। तो ऐसे से कैसा होगा नेट मार्बल? अगर तुमको अपना गेम टॉप लेवल पे लेके जाना है ना, तो बाकी गेम्स के कंपेरेटन कंपेरिजन में बहुत बहुत अच्छा सर्विस प्रोवाइड करनी पड़ेगी, बहुत अच्छा सपोर्ट प्रोवाइड करना पड़ेगा new players को। तुम लोग वो नहीं कर रहे, तुम सिर्फ पैसे के पीछे भाग रहे हो, तो तुम्हारा तो तरक्की तो होने से रहा। और मैंने ले लिया है मेगा टी एल टू टिकट, जो कि मुझको फ्यूचर में लगेगी, इसलिए मैं अभी से इसको इकट्ठा करके रख रहा हूँ। फ्यूचर में मिले ना मिले इसकी कोई गारंटी नहीं है, इसलिए जितना हो सके उतना लपेटो और संभाल के रखो, सही वक्त आने पे सही कैरेक्टर पे यूज़ करेंगे। और कुछ मेरे भाई है, कुछ जिनके हाथ से टोकन कम हो गया है, मिस हो गया है, गेम में आना भूल गए, लॉगिन करना भूल गए या कुछ रीज़न की वजह से, तो उनके लिए एक रिकमेंड करूँगा कि ये जो रैंक अप टिकट है इसको उठाओ। ये रैंक अप टिकट से तुम कैरेक्टर upgrade कर सकते हो, जस्ट लाइक अ क्लिया, विक्टोरियस, फिलावेल, कोलोसस, ये चार character. Welcome to Marvel future fight in India. तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ये आ चुका है, तो यहाँ पर डाउनलोड करेंगे। सॉरी, सेफ रहो, घर में रहो, सुरक्षित रहो, और ज़रूरत पड़े तो ही घर के बाहर निकलो। और निकलते हो तो मास्क और सैनिटाइज़र की बॉटल, हैंड सैनिटाइज़र, उसके बाद में ज़रूरत पड़ती है तो स्प्रे, ये सब चीज़ें पास में रखा करो। और साफ़ सुथरे रहो, अपने आसपास के घर के लोगों को भी साफ़ सुथरे रहने के लिए बोलो। बाज़ार, मार्केट या कहीं और दुकानें या शॉप में कहीं जाते हो तो वहाँ पर किसी भी चीज़ को हाथ मत लगाओ। हाथ लगाते हो तो उस चीज़ को भी धो और ख़ुद के हाथ को भी धो, क्योंकि कहाँ वो जर्म्स और बैक्टीरिया और जो वायरस है वो कहाँ कहाँ बैठे हुए हमें नहीं पता, और किस किस ने कौन कौन से पर्सन ने कहाँ कहाँ पर हाथ लगाया वो भी हमें नहीं पता। तो खुद की सुरक्षा खुद के हाथ में है। साफ़ रखो, स्वच्छ रहो, सुरक्षित रहो, अपने घर में रहो या घर के बाहर रहते हो तो सुरक्षित रहो, पर लेकिन रहो ज़रूर और करते रहो लगातार, साफ़ सुथरे रहते रहो। जितना साफ़ रहोगे उतना ही अच्छा, और जितना गंदे रहोगे उतना जल्दी भगवान के पास फाट से फुल स्पीड में जाओगे। वो बाईफॉस भी उतना फास्ट नहीं खुलता, उससे भी ज़्यादा फास्ट तरीके से जाओगे। तो कृपया करके अपनी तबीयत का और अपनी फैमिली का ध्यान रखें।
चलो डाउनलोड हो जा एक सौ बीस एम बी। ये एक सौ बीस एम बी और कुछ नहीं, वो स्टॉर्म का यूनिफॉर्म है और कुछ उसके एनिमेशंस होंगे, कुछ उसके बोनसेस होंगे, कुछ यूनिफॉर्म सेल होंगे वगैरह वगैरह, इसके अंदर डिटेल्स होंगी। तो वही चीज़ यहाँ पर गेम में डाउनलोड हो रही है। तो देखा जाए तो हम लोग एक इमेज खेलते हैं, एक नंबर खेलते हैं बस, बाकी और कुछ नहीं है, सब मोह माया है। ये तो पहले भी मैं बता चुका हूँ। चलो आ गया फाइनली यहाँ पर स्टॉर्म का यूनिफॉर्म। चलो इसको देखते हैं खोल के और खोल पोल करते हैं इस यूनिफॉर्म का, क्या ये सच में लेने लायक है या नहीं, उसके बारे में अभी पूरा तरीके से हम लोग जानेंगे। तो जैसे कि मैंने बताया था पैच नोट में, यहाँ पर इसके बोनस में ही दे दिया गया है शिरोंग के जैसा, यहाँ पर स्किल नंबर थ्री का जो बोनस है यहाँ पर दे दिया गया। तो हम लोग शिरोंग का स्किल खोलेंगे, स्किल नंबर थ्री, और उसको चेक करेंगे कि वह एग्जैक्टली वैसा ही है कि नहीं। ये रहा थ्री, इसमें है अक्यूमुलेशन है लेकिन थोड़ा डिफरेंट टाइप का है। और इसका वाला स्टॉर्म का अगर मैं देखूँ, चेक करूँ, तो यहाँ पर इसका जो अक्यूमुलेशन है वो थोड़ा सा डिफरेंट वैसा ही है, लेकिन उसका हंड्रेड परसेंट यहाँ पर टेन परसेंट है, तो थोड़ा बहुत इधर उधर है, है होता है। अभी क्या करें अब। हाँ, तो मैं बात कर रहा था यूनिफॉर्म बोनस में दे दिया इसका, इसका निकाल के यूनिफॉर्म बोनस से निकाल के अगर किसी स्किल्स में दे दिया होता तो ज़्यादा इफेक्टिव रहता शायद। चलो स्किल प्रिपेयर करते हैं बिना टाइम पास के। मैं यूनिफॉर्म फिलहाल अभी नहीं खर्चूंगा, मतलब ख़रीदूंगा नहीं, क्योंकि इसके पीछे का रीज़न ये है, ब्लैक फ्राइडे सेल आएगा जो कि नवंबर से दिसंबर के बीच में चलेगा, लास्ट एंडिंग एंडिंग में और दिसंबर के स्टार्टिंग में। तो उसके लिए मैं वो क्रिस्टल जमा करना है, अभी से करूँगा तो हो गए। अगर मैं हर यूनिफॉर्म को परचेस करते जाऊँगा तो फिर कंगाल बैठना पड़ेगा, तो ऐसी अच्छी बात नहीं है। इसलिए मैं ब्लैक फ्राइडे सेल के लिए क्रिस्टल बचा के रखूँगा। और फिलहाल तो अभी जो यूनिफॉर्म आ रहे हैं या जो भी कैरेक्टर के यूनिफॉर्म आ रहे हैं उसके ऊपर क्रिस्टल स्पेंड नहीं करूँगा फिलहाल के अभी के कंडीशन में। और इसके पहले वो क्रिंज क्रिंज चालू हो जाए उसके पहले बात खत्म कर देता हूँ, वीडियो में जो भी टॉपिक है उसका डिस्कस करके। तो यहाँ पर इसका कंपेरिजन करूँगा मैं थॉर के साथ में, और थॉर के जितने भी बोनसेस है, जितने भी यूनिफॉर्म है, सारे के सारे यूनिफॉर्म के साथ में इसका कंपेयर करूँगा, नॉर्मल टी एल टू भी और विदाउट यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म बोनस में कूल डाउन टाइम एक सेकंड का है, यानी हर एक सेकंड के बाद में ये वापस से एक्टिवेट होता रहेगा, वापस से बंद होता रहेगा, फिर एक्टिवेट होता रहेगा, तो ऐसा होते रहेगा ये। तो इसका देखते हैं। एक और चीज़ मेरे को एक बोलना है कि इसके ऊपर बाल कम क्यों रखे हैं सर के ऊपर, ऐसा क्यों किया, ऐसा करना जरूरी था क्या? अच्छी खासी मस्ती थी वो, बढ़िया सी एक नंबर बढ़िया दिखती थी, लेकिन उसको बाल कम कर दिए। ये तो एकदम टिकटॉक वाली लग रही है, नहीं कसम से बता रहा हूँ, टिकटॉक वाली लग रही है, हाँ या ना बोल देना कमेंट सेक्शन में। वो जस्ट अ जोकिंग पार्ट, जोक्स पार्ट, ठीक है। तो आगे हम लोग यहाँ पर देखेंगे क्या कर सकते हैं यहाँ पर हम लोग। तो सबसे पहले चेक करते हैं स्किल नंबर वन।
साउंड बहुत ज़्यादा है इसका। स्किल नंबर वन में चेक करते हैं, यहाँ पर है आई फ्रेम और पैरालिसिस है दो सेकंड्स तक। उसके बाद में इग्नो इम्यूनिटी वगैरह वगैरह यहाँ पर दिया हुआ है। एनिमेशन देखूँ तो काफ़ी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छे है। इसके हर एक अटैक से, हर एक अटैक से यहाँ पर जो एनिमीज़ के ऊपर है लाइटनिंग डैमेज, लाइटनिंग शॉक और जो जो भी चीज़ है यहाँ पर निकल रही है, स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। तो ये जो चीज़ है, अगर थॉर के इसमें थोड़ा और ज़्यादा बेटर और ज़्यादा सेकंड्स में उसके हर एक अटैक में, नॉर्मल से नॉर्मल अटैक में भी अगर शॉक वेव निकलते तो कहीं ना कहीं थॉर इससे कई गुना ज़्यादा पावरफुल होता, लेकिन ऐसा नहीं है। सब हमारा काटने के लिए बनाया जाता है और हम ला हमारा काट कटवा ही जाता है हर महीने कट। सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, वो कीड़े ने परेशान कर रखा है, कॉन्सेंट्रेट नहीं करने दे रहा, यहाँ से भागना पड़ रहा है मेरे को। हाँ, तो मैं बोल रहा था यहाँ पर स्किल वन काफ़ी अच्छा है, यहाँ पर लाइटनिंग डैमेज है, लाइटनिंग शॉक है, शॉक वेव्स है वगैरह वगैरह वगैरह, पैरालिसिस है, लाइटनिंग डैमेज है वगैरह वगैरह यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो स्किल वन के एनिमेशन काफ़ी अच्छे हैं, बोनस भी काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। अब स्किल टू की बारी, स्किल टू में यहाँ पर दिया हुआ है आइस अटैक दिया हुआ है, जो कि लूना स्नो का लगभग ऐसा कुछ दिख रहा है, और जो आइसमैन है उससे भी लगभग काफ़ी कुछ मिलता है। और यहाँ पर है फ्रीज तीन सेकंड्स, साइलेंस तीन सेकंड्स, जो कि स्किल टू में काफ़ी ज़्यादा भारी लेवल का यहाँ पर जो है वो बोनस दिया गया है। अब ये बाकी कैरेक्टर के अगेंस्ट में काम करेगा कि नहीं करेगा वो तो पता नहीं, लेकिन हेवी काफ़ी होने वाला है, बहुत हेवी होने वाला है ये। एनिमेशन काफ़ी कूल है और जिस तरीके से जो क्रिस्टल बनाया है, मतलब जो यहाँ पर आइस दिखाया गया है वो काफ़ी कूल है यहाँ पर। चलो अब स्किल थ्री चेक करते हैं। स्किल थ्री में यहाँ पर क्या है, ठीक है, तो स्किल थ्री में यहाँ पर जो जितनी भी स्टेज के ऊपर एनिमीज़ है, जो भी इसके सर्कल एरिया में या इसके जो अटैक एरिया है उसमें जो जो आएगा उसके सब के ऊपर ये डैमेज डील करेगी। तो स्किल नंबर थ्री काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है पहले से कई गुना ज़्यादा, क्योंकि इसका सर्कल एरिया देखो यहाँ पर मैं इस एनिमीज़ के ऊपर टारगेट कर रहा हूँ तो इसका अटैक वो दूर के एनिमीज़ तक के जा रहा है। तो मतलब इसका जो स्किल थ्री है वो कितना ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है इसका अंदाज़ा लगा लो। तो ये स्किल थ्री बहुत काम आने वाला है। चलो आप देखते हैं इसका क्या असर होता है। ओके, तो मैक्सिमम अपोनेंट्स के ऊपर क्रिस्टल अटैक हो रहे हैं। ठीक है, स्किल थ्री में काफ़ी अच्छा हो चुका है स्किल थ्री। उसके बाद में स्किल फाइव, स्किल फाइव में क्या है, hundred percent chance to minute to all damage six seconds के लिए रहेगा। बाकी यहाँ पे कोई बोनस दिया हुआ नहीं है। ठीक है, देखते हैं दूसरी तरफ स्किल थ्री, उसके बाद में फोर।
स्किल फोर में दिया हुआ है ten percent decrease all defence stock up to thirty five ignore immunity के साथ में। यहाँ पर ये लैग कर रहा है, लैग कर रहा है, लैग कर रहा है, लैग कर रहा है, बहुत ज़्यादा लैग कर रहा है। एनिमेशन बहुत ज़्यादा हो गया यहाँ पर। गेम डेवलपर को थोड़ा अंडरस्टैंडिंग करनी चाहिए कि सभी जो मोबाइल से या जो डिवाइस है उसमें वर्क करना चाहिए प्रॉपरली, उसको देख के एनिमेशन बनाना चाहिए। ठीक है, बनाया तो बनाया, लेकिन प्रॉपरली सही तरीके से काम करना चाहिए, नहीं तो पता चला गेम खेल रहे हैं हम लोग और अचानक सडनली वो क्रैश हो गया, गेम बंद हो गया। ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर ये लैग कर रहा है। गेम डेवलपर और एक पैच देंगे, उस पैच में बोलेंगे कि जो स्टॉर्म का एनिमेशन है वो थोड़ा फिक्स कर दिया गया वगैरह वगैरह, ऐसा लिख के भेजेंगे, पक्का गारंटी। और ये है टी ए थ्री का स्किल, और टी ए थ्री के स्किल्स में का एनिमेशन ओके लगभग 376 के आसपास इसने डैमेज डील किया। इससे ज़्यादा का करता है कि ट्राई करके देखते हैं। ओके, 577 का अटैक इसने डैमेज डील किया, जो हिट्स है वो यहाँ पर इतना किया। उसके बाद में और कितना कर सकते हो और ज़्यादा ट्राई करके देखता हूँ मैं। ओके, 804 हिट्स दिया इसने। स्किल थ्री कैंसिल, उसके बाद में फाइव फोर, फिर उसके बाद में टी थ्री स्किल। तो ऐसा करने पे कुछ इसका हिट्स बढ़ रहा है। अब ये स्टेज में काम करेगा नहीं करेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है मेरे पास। ओके, काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर काम कर रहा है।
और यूनिफॉर्म अगर लेना चाहते हो, अगर तुम्हें लगता है कि स्टॉर्म तुम्हारे काम आएगी, टीयर थ्री तुम्हें करना है, इंटरेस्टिंग हो, नहीं तुम्हें बेनिफिट मिलेगा तो ही लेना, नहीं तो फिर वेट करना, क्योंकि ब्लैक फ्राइडे सेल में भी आएगा तब ले सकते हो। कोई अभी ज़बरदस्ती नहीं है कि अब बीच लेना है, अब बीच लेना है, अब बीच करना है, ऐसी जल्दबाजी मत करो, आराम से लो, कोई जल्दबाजी नहीं है। स्टॉर्म यही पड़ी है हमारे पास में, रखी पड़ी है, कभी भी उसका यूनिफॉर्म ले सकते हैं, कभी भी उसको टीयर थ्री कर सकते हैं, कोई भागीदारी नहीं है, कोई इसका ऐसा कुछ स्पेशल आइटम नहीं है। तो अगर तुम्हें लगता है कि अभी परचेस करना चाहिए तो करो, जिनको जिन जिनको लगता है कि अभी परचेस करना चाहिए कर सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बाद में ब्लैक फ्राइडे सेल में क्रिस्टल बचे नहीं, सेव नहीं कर पाए, तो मुझे मत बोलना कि भाई काश मैंने सेव कर लिया होता तो आज ज़्यादा क्रिस्टल मेरे पास होते, ऐसा मत बोलना। फिर मैं तो फिलहाल तो अभी परचेस नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि मैं वेट करने वाला हूँ ब्लैक फ्राइडे सेल का, तो उसके लिए मैं क्रिस्टल बचा रहा हूँ। और इस यूनिफॉर्म का फिलहाल तो भी मुझे ज़रूरत नहीं है। जिस दिन मुझे लगा कि स्टॉर्म को टीयर थ्री करना है उस दिन मैं इसका यूनिफॉर्म परचेस करूँगा, और तब तक के लिए मैं इसको पेंडिंग में रखूँगा। और यूनिफॉर्म सेल भी सेवन डेज़ के लिए है, उसके बाद में फिर ब्लैक फ्राइडे सेल आएगा नवंबर दिसंबर के एंडिंग में और स्टार्टिंग में, तब देखेंगे क्या होता है, और तब मैं यूनिफॉर्म परचेस करूँगा कि नहीं करूँगा वो तो देखा जाएगा। और रही बात है टीयर थ्री बोनस की, तो टीयर थ्री बोनस भी थोड़ा चेक कर लेते हैं एक बार, मैं भूल गया। ठीक है, यहाँ पे शो नहीं कर रहा, लगता है उसके अंदर में जाना पड़ेगा। ठीक है, जाते हैं अंदर, कौन सी बड़ी बात है। ये स्टॉर्म को ढूंढ के निकालना है, स्टॉर्म यहाँ पर होनी चाहिए मेरे ख्याल से, ये रही। तो स्टॉर्म को खोलेंगे, उसका टीयर थ्री देखेंगे, तो टीयर थ्री में दिया हुआ है चालीस परसेंट का इग्नोर डिफेंस, ग्यारह सेकंड्स के लिए काम करेगा। स्टर्न इफेक्ट है दो सेकंड के लिए, यहाँ पर ज़्यादा इफेक्ट होनी चाहिए थे, पैरालिसिस होना चाहिए था, लाइटनिंग शॉक, लाइटनिंग डैमेज तो इसके पास में आ, इसके में इंक्लूड करना चाहिए था, लेकिन किया नहीं है। और काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर ऐड हो सकती थी लेकिन किया नहीं है। तो मेरे ख्याल से तो इसको फ़िलहाल अभी टीयर थ्री मत करो, वेट करो, वेट करो, वेट करो, क्योंकि जल्दबाजी का काम अच्छा नहीं होता। बाद में फिर जब ज़रूरत पड़ती है तब सीसीएफ मिलता नहीं है और टाइटन बुक भी मिलता नहीं है। तो फिलहाल के लिए वेट करो। यूनिफॉर्म परचेस करना है तो कर सकते हो, नो प्रॉब्लम, लेकिन टीयर थ्री करने के बारे में थोड़ी कंजूसी कर लो, क्योंकि अगर गलती से इसको टीयर थ्री कर दिया तो बाद में फिर दूसरे कैरेक्टर के लिए शायद तुम्हारे पास में मटीरियल और बैकअप प्लान ना रहे, तो कम से कम इसका थोड़ा सा वेट करो। तो ये था यूनिफॉर्म के ऊपर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू कि मेरा इसको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। फ़िलहाल तो अभी मैं अभी फ़िलहाल तो पेंडिंग रखता हूँ, क्योंकि जल्दबाजी करना अच्छी बात नहीं है, और जो भी जल्दबाजी करेगा उसके लिए उसका फिर उसका रिजल्ट भी वैसा ही आएगा।
ब्राइटनेस बढ़ा के देखता हूँ। ओके, यूनिफॉर्म को काफ़ी अच्छे सजा धजा के, मतलब काफ़ी अच्छे से शम, क्या बोलते हैं उसको, कौन सा वर्ड है वो, आ, चमका के दिया गया है। और हाथ में जो लाइटनिंग शॉक है वो थोड़ा सा कम दिखाते तो ज़्यादा अच्छा रहता। ओके, आ, यहाँ पर क्या है, कमर में ये एक्समैन का पट्टा है जो कि पीला कलर का ना होके ग्रे कलर में या कुछ ऐसे कुछ कलर में दिया गया है, येलोइश कलर में, गोल्डन टाइप में। और ये जो पीछे की तरफ बैक साइड में जो पट्टे के दिया हुआ है एक्समैन करके, जो एक्स करके बनाया हुआ है, वो थोड़ा गलत जगह में, गलत एरिया में घुस रहा है, वैसा नहीं जाना चाहिए था, थोड़ा कमर के ऊपर ही होना चाहिए था। ठीक है, वो स्टॉर्म का स्टाइल है तो हम क्या कर सकते हैं, गेम डेवलपर ने बनाया था सोच समझ के बनाया होगा। ओके ठीक है, बाकी डिज़ाइन जूते का, शूज़ पॉलिश का वगैरह यहाँ पर काफ़ी भारी भारी हिल चढ़ाए गए, पता नहीं खड़ी कैसे रहती होंगी, वो खड़ी कहाँ रहती है, तो हमेशा उड़ती रहती है। ठीक है, नो प्रॉब्लम। ये सर पे टिकटॉक हो गया है इसका, ये ऐसी गंजी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही, मैं कसम से बता रहा हूँ, गंजी बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही। इसके पहले का यूनिफॉर्म चेक करें तो वो काफ़ी अच्छे थे, आ, ऐसा लग रहा था कि काफ़ी मतलब वैल्यू है इस चीज़ की, लेकिन जैसे जैसे इसका फॉर्म चेंज होता गया वैसे वैसे इसके बाल झड़ रहे लगता, देखने से तो लग ही रहा कि बाल झड़ रहे थे और झड़ते झड़ते पूरी टकली हो गई है, इतनी ज़्यादा टकली हो गई कि बहुत कम बाल बचे और एकदम टिकटॉक जैसे हो गए। तो टिकटॉक वालों तुम्हारे लिए ये एक यूनिफॉर्म है। ओके, सब बनाया तो ठीक ठाक ही है, ज़्यादा कुछ बोलने लायक है नहीं यहाँ पर। और लाइटनिंग वाले यहाँ पर उसने जो कान में क्या बोलते हैं उसके बाले बोलते हैं ना, बाली क्या बोलते हैं उसको, जो भी चीज़ है वो यहाँ पर पहना हुआ है। टकली गंजी अच्छी नहीं लग रही यार, ये बस यही एक पॉइंट बोलना चाहता। और क्या बोलना चाहता था, हाँ यूनिफॉर्म फ़िलहाल अभी ना ख़रीदो तो अच्छा है, ख़रीदते हो तो फिर बैकअप प्लान बना के रखो ब्लैक फ्राइडे सेल के लिए। और टी ए थ्री करना नहीं करना तुम्हारे हाथ में, मैं मैं तो नहीं करने वाला फ़िलहाल अभी के लिए नहीं, क्योंकि मेरे को बचाना है मटेरियल। मटेरियल एक तो मिलता नहीं है और एक बार खर्च हो गया तो दोबारा मिलता नहीं है, बहुत कोशिश करनी पड़ती है हासिल करने के लिए। तो फ़िलहाल तो मैं पेंडिंग रखूँगा और वेट करूँगा। मेरे पास फ़िलहाल अभी इस कंडीशन में एक हज़ार आठ सौ पैंतीस सी सी एफ़ है और मेरे को बैकअप प्लान के तौर पे दो हज़ार चार सौ सी सी एफ़ के क्रॉस करना है, जिससे मैं एक टी ए थ्री कैरेक्टर भी हासिल करूँगा और एक आठ सौ वाला जो सी सी एफ वाला जो कैरेक्टर होगा वो भी मैं हासिल करूँगा। तो बैकअप प्लान बना के चल रहा हूँ और यूनिवर्सल टाइटन बुक में पाँच कलेक्ट कर चुका हूँ, पाँच और बाकी है। तो देखते हैं अभी क्या होता है क्या नहीं। तो जय महाराष्ट्र, मिलेंगे अगले वीडियो में।